हेलो फ्रेंड्स, इसमें हम डिस्कस करेंगे आज की क्लास में क्या हमारा पूरा जो इलेवेंथ क्लास के टॉपिक्स है उनका Revision करेंगे मेन मेन पॉइंट से, ताकि आपका Revision हो सके और आपको पता चले क्या क्या चीज़ हमारा पढ़ा है, क्या क्या चीज़ हमने छोड़ दिया है और उसको एक बार देख लिया जाए। और अगर आपको ये क्लासेस पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। आप देखते बहुत ज़्यादा लोग रहे हो लेकिन लाइक कोई नहीं कर रहा, तो इसका मतलब आप केवल देखने देखने के लिए, हम तो आपसे बदले में क्या मांग रहे हैं, केवल लाइक शेयर या सब्सक्राइब ही तो मांग रहे हैं। आपका बेनिफिट हो रहा है तो <coughs> बेनिफिट हो रहा है ना आपका, अगर नहीं हो रहा है तो आप बताइए, बेनिफिट हो रहा है तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए, कमेंट पे ये बताइए कि सर की क्लास अच्छी लगी या ख़राब लगी, क्या चीज़ और आपको चाहिए जिसका मैं आपको क्लास दे पाऊँ। तो अब हम स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर नहीं करते हुए, किस चीज़ का, इलेवेंथ क्लास का Revision. इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में हमारे पास गिवन है अकाउंटिंग इज क्या है, लैंग्वेज है, किसकी लैंग्वेज है, बिजनेस की, which help recording the business transaction in chronological order. Accounting क्या है, according to American Institute of Chartered Public Accountant, accounting क्या है, एक आर्ट है, recording, classify, summarising the significant manner in term of money. Accounting process क्या है, रिकॉर्डिंग, पहले ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना जिसको बोलते हैं journalising, recording in ledger, ledger में रिकॉर्ड करना, समराइजिंग करना, एनालिसिस करना, कम्युनिकेशन करना। ऑब्जेक्टिव क्या है, maintaining record, estimating profit and loss, presenting financial position, providing financial users to information. Advantages क्या है, अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन है, स्ट्रेंथ और वीकनेस का पता चलता है, टाइम पीरियड कंपेयर कर सकते हैं, एविडेंस ऑफ कोर्ट लॉ में पेमेंट ऑफ टैक्स है, help in realisation of debt है। लिमिटेशंस क्या है, financial accounting is not absolutely exact है, does not exact worth of a business है, प्रॉब्लम ऑफ विंडो ड्रेसिंग है, worth of offer show in balance sheet है, नो इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन रेट है, क्वालिटेटिव फैक्टर्स को क्या किया जाता है, इग्नोर किया जाता है। ब्रांचेज ऑफ अकाउंटिंग क्या है, financial accounting, cost accounting, management accounting, और एक है टैक्स अकाउंटिंग। <coughs> तो ये सब हमारे क्या है, ब्रांचेज ऑफ अकाउंटिंग, अकाउंटिंग के पार्ट्स है। क्लियर है बात, कौन से financial accounting, cost accounting, management accounting, tax accounting, और एक है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग भी है। क्या है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग भी है। Types of accounting information, information related to profit of surplus बताता है, information related to financial position के लिए बताता है, इंफॉर्मेशन अबाउट कैश फ्लो, कितना कैश है कितना कैश गया है ये बताता है। यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के यूजर्स कौन कौन से हैं, इंटरनल यूजर्स, ये बात आपको याद रखना है, ओनर, मैनेजमेंट, एम्प्लॉयज, ये तीनों ही केवल इंटरनल यूजर्स है। कौन से, ओनर्स, मैनेजमेंट, एम्प्लॉयज। बाकी सब क्या है, एक्सटर्नल है, यूजर्स है, क्रेडिटर्स है, लेंडर्स है, टैक्स अथॉरिटीज है, अदर्स, ये सब हमारे किस में आते हैं, किसमें आते हैं? एक्सटर्नल में। आप आते थे qualitative characteristics of accounting information. Reliability क्या है? एक्चुअल में डाटा रिकॉर्ड होना चाहिए वाउचर के साथ, रेलिवेंस में टाइम के अकॉर्डिंग होना चाहिए, अंडरस्टैंडेबिलिटी ऐसे रिकॉर्ड करना चाहिए जिसको समझ में आ सके, कंपेरेबिलिटी कंपेयर कर सकते हैं हम। Role of accounting in business, business में रोल क्या है? बहुत सारा बड़ा रोल है, तो इसका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अकाउंटिंग एक इंफॉर्मेशन सिस्टम है जो हमें प्रोवाइड करवाती है किसकी financial position to the stakeholders और द बिजनेस मैनेजमेंट, ये सब बताया है। अब बात आती है बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स क्या, एंटिटी क्या है। Entity means reality that has been defined individual. Business entity means specially identify business enterprises like Big Bazaar, ITC, Tanix, etc. An accounting system is always de- mm, devised for the specific business entity, also called accounting entity भी बोला जाता है। बिजनेस ट्रांजैक्शंस क्या होते हैं, एसेट्स क्या होती है, current non current assets, current assets. Current assets क्या होती है जिसको हम पैसे में कन्वर्ट कर सकते हैं एक साल के अंदर अंदर। एग्जांपल क्या है, कैश, डेटर, स्टॉक्स और गुड्स। लाइबिलिटी क्या है, जो पैसा बिजनेस ने ओनर को छोड़ करके किसी और को देना पड़ता है वो लाइबिलिटी। इसमें भी current liability, non current liability, contingent liability. Contingent liability एक ऐसी लाइबिलिटी जो आज के दिन नहीं है लेकिन फ्यूचर में हो सकती है। किसी पार्टनर ने किसी का लोन, कोई पार्टनर है उसने किसी का क्या गारंटी दी है कि अगर ये पैसा मैं नहीं चुक, वो नहीं चुका पाएगा तो मैं दूँगा, तो वो आज के दिन वो लाइबिलिटी नहीं है लेकिन वो फ्यूचर में लाइबिलिटी हो सकती है, तो वो कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी है। कैपिटल क्या होती है, कैपिटल वो पैसा जो बिजनेस ओनर में बिजनेस <coughs> में ओनर लगाता है तो उस पैसे को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। लेकिन क्या बोला गया है, वो पैसा वापस भी देना पड़ता है किसको, बिजनेस ने किसको, ओनर को। अब बात आती है कि on the basis of assets on capital divided into fixed and working capital. Amount invested in fix fix assets, जिसको फिक्स एसेट्स बोला जाता है, working capital value, current assets और करंट लायबिलिटी। वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला है current assets minus current liability. कोशिश ये है कि मोटे मोटे पॉइंट्स आपको याद कराए गए। अगर आप मेरे से आप पूछोगे कि कैपिटल क्या होती है तो पूरा डिटेल में नहीं बता सकता मैं, क्योंकि स्टूडेंट्स को Revision करवाना है। अगर आपको माइंड में याद होना चाहिए कि हाँ कैपिटल है, कैपिटल का मतलब क्या है, वो पैसा जो बिजनेस ओनर में लगाता है उस पैसे को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। कैपिटल कितने टाइप्स के में बांट दी गई है, फिक्स में, वर्किंग कैपिटल में। फिक्स में एसेट्स खरीदने के लिए और capital working capital current assets minus current liability. Drawings क्या होता है, वो पैसा जो ओनर बाहर निकालता है बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए। रिवेन्यू क्या होता है, गुड्स क्या होता है, जो चीज हम खरीदते हैं बेचने के लिए। स्टॉक क्या होता है, इन्वेंट्री क्या होता है, opening stock, closing stock. Opening stock साल के शुरू में, क्लोजिंग स्टॉक साल के अंत में जो बिका हुआ सामान रह गया। रॉ मटेरियल्स क्या होता है, वर्क इन प्रोग्रेस क्या है, फिनिश गुड्स क्या है। परचेज जो सामान हमने खरीदा बेचने के लिए, सेल्स जो सामान हमने बेच दिया, डेटर जिसको हमने पैसे उधार दिए हैं, <coughs> सॉरी जिसको सामान हमने उधार दिया और उस जब तक वो पैसा नहीं देता वो हमारे लिए डेटर कहलाएगा और ये हमारा पार्ट है किसका, करंट एसेट्स का। क्रेडिटर क्या हुआ, जिसको हमने सामान खरीदा लेकिन अब जब तक हम उसका पैसा नहीं देंगे तो वो हमारे लिए क्या है, क्रेडिटर, ये हमारी करंट लायबिलिटी है। प्रॉफिट क्या होता है, sales over cost of good sold. Income क्या होती है, इनकम सिनोनिम है किसका, प्रॉफिट का, may be defined excess of total revenue over the total expense. Gain क्या होता है, टर्म इज मॉनेटरी बेनिफिट है, profit advantage result of the business है। एक्सपेंस क्या होता है, एक्सपेंस फ्रेंच वर्ड है एक्सपेंड्री, फ्रेंच वर्ड है expenditures which mean spend out.
नेक्स्ट एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर दो टाइप्स के होते हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। जो फिक्स एसेट्स खरीदने के लिए किए जाते हैं capital expenditure recurring in nature है, वो हमारे क्या है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। लॉसेज है, loss terms as the expense over the expenses over the revenue. और कभी-कभी इनको क्या बोला जाता है, normal losses, losses due to the abnormal circumstances से हुआ है उसको एबनॉर्मल लॉसेस, और नॉर्मल सर्कमस्टांस से हुआ है तो नॉर्मल लॉसेस। क्लियर है बात? <coughs> जो एबनॉर्मल लॉसेस है वो नॉन रिकरिंग लॉसेस है, which occurs due to the happening of some extraordinary circumstances like earthquake, fire, theft, flood, accident के कारण जो हो गए वो हमारे एबनॉर्मल लॉसेस। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस वो पैसा या वो खर्चा जो हमने देना बाकी है। प्रीपेड एक्सपेंसेस वो खर्चा जो हमने पहले ही पे कर दिया। अब बात आती है कि इसमें याद रखने की है कैपिटल क्या होता है, कैपिटल कितने पार्ट्स में बांट दी गई, फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल में। अब बात आती है कि अकाउंटिंग साइकिल, अकाउंटिंग साइकिल्स का आपको स्टेप याद होने चाहिए। टाइप्स ऑफ बिजनेस में ट्रांजैक्शन कैसे कैसे किए जाते हैं, कैश ट्रांजैक्शन और क्रेडिट ट्रांजैक्शन। उसके बाद आते हैं, ज्यादा बड़ा नहीं है, कोशिश मेरी यही रहेगी कि एक इस क्लास में खत्म कर दिया जाए। मेरी कोशिश यही है, अगर आपको नोट्स पसंद आ रहे हैं और Revision आपको तुरंत जो क्विक वाला Revision जो एक बार माइक पे, माइंड में क्लिक करता है, अगर वो चीज पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। नेक्स्ट इसके बाद आता है कि basis of fundamental accounting assumption. Accounting financial statement में क्या क्या बनाया जाता है, trading account, profit and loss account और balance sheet, cash flow statement. These are prepared accounting information are publish use the different entities को पब्लिश की जाती है। अब इसमें आते हैं जी ए की फुल फॉर्म क्या है, जनरल एक्सपेक्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, ये आपको याद रखने की जरूरत है। कंसिस्टेंसी अजम्पशंस क्या बताया गया है, जो पॉलिसी हमने एक बार सेलेक्ट कर ली वही रूल्स एंड रेगुलेशन, मतलब कहने का मतलब वही <coughs> रेट या वही पॉलिसीज हमें हर साल फॉलो करनी है। गोइंग कंसर्न का मतलब बिजनेस लंबे टाइम पीरियड तक चलता रहेगा। एक्रूअल का मतलब जो इक्वली रेवेन्यू और expenses as per the assumptions all the revenue and cost recognized when they are earned or incurred, not at the time of settlement is done. अब बात आती है अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, ये याद रख लेना, ये हमारे क्या है अकाउंटिंग अजम्पशंस है। तीन पूछे जा सकते हैं कि अकाउंटिंग अजम्पशंस कौन कौन से हैं, consistency assumptions, going concern, accrual. तो इसको शॉर्ट फॉर्म में याद रख लेना, C A G, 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 consistency, going concern, accrual. अब बात आती है प्रिंसिपल और बेसिक कंसेप्ट। बिजनेस एंटिटी में क्या बताया गया, ओनर और बिजनेस दोनों अलग अलग है। मनी मेजरमेंट वही ट्रांजेक्शन्स लिखे जाएँगे जो मनी से रिलेटेड हैं। अकाउंटिंग पीरियड कंसेप्ट में हमने पूरे अकाउंटिंग साइकिल को डिवाइड कर दिया एक साल में, जिसको हम बोलते हैं अकाउंटिंग पीरियड या अकाउंटिंग ईयर। और कैलेंडर ईयर होती है एक जनवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च, फिस्कल ईयर बोला जाता है first April to thirty first March. Full disclosure में चाहे छोटा ट्रांजैक्शन हो चाहे बड़ा ट्रांजैक्शन हो, सबको दिखाना जरूरी है। मटेरियलिटी में बोला गया है <coughs> जो केवल इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शन उन्हीं को दिखाना है।
और एक बात याद रखना, फुल डिस्क्लोजर में कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज भी दिखाई जाती है as a footnote. Materiality principle में बताया कि वो ट्रांजैक्शन जो इंपॉर्टेंट है उसको दिखाना है, जैसे कि दो रुपए की चाय पी तो वो बड़े ट्रांजैक्शन के साथ मर्ज कर देना है, या आपने रबड़ खरीदा है बिजनेस में, पेंसिल खरीदी है तो उसको क्या कर देना है, बड़े ट्रांजैक्शन के साथ मर्ज करके लिख देना है। कंजर्वेटिज्म और प्रूडेंस में क्या बताया गया है, लॉस को हमें पहले लॉसेज मान लेना है और प्रॉफिट को जब तक प्रॉफिट हमारे हाथ में नहीं आ जाता तब तक हमें नहीं मानना है। Becomes extra question anticipated losses, there should be adequate provision. क्या होना चाहिए, प्रोविजन भी बना देना चाहिए लॉसेस से लेकर के। याद रख लेना तीन पॉइंट इसमें मेन है, कौन कौन से है, क्लोजिंग स्टॉक और कॉस्ट प्राइस मार्केट प्राइस से लेस पे की जाती है, और creating bad debts, discount debtors, not creating provision और discount on creditors, writing of fictitious assets और treating small capital expenditure as a revenue, principle of materiality also involve. ये चार चीज आपको याद रखनी है। क्लोजिंग स्टॉक वाला जो कम होगा उस पर, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्रोविजन बनाया जाता है वो किसमें, कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग या प्रीफरेंस के according, writing of fictitious assets as early as possible वो भी कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। कॉस्ट कंसेप्ट क्या होता है, जितनी भी एसेट्स हमने खरीदी है वो हिस्टोरिकल कॉस्ट पे, historical cost is an asset original acquired, मतलब जिस पे खरीदी थी वही दिखाना है। मैचिंग रिवेन्यू और एक्सपेंसेस जिस टाइम पीरियड का है, एक जिस साल का है उसी से रिलेटेड हमें रिवेन्यूज और एक्सपेंसेस को दिखाना है। डुअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल, हर ट्रांजैक्शन की दो साइड होती है, एक डेबिट साइड और एक क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड होती है और हमेशा क्या होगा, एसेट्स इक्वल टू बराबर होगा इक्विटी प्लस लाइबिलिटी या capital plus liability, capital plus liability equal to the assets. Revenue recognition बनाया गया है, earning process of reasonable complete amount of capable objective of measurements, it relies from the cash और any others obligation realise in future के लिए। अब बात आती है एक्सपेंस जो इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव कंसेप्ट में क्या बताया गया, business transaction should be supported, documentary होना चाहिए एविडेंस, जो किसमें बताया ऑब्जेक्टिव कंसेप्ट में कि जब भी आप ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करेंगे उसका एक एविडेंस भी होना चाहिए उस ट्रांजैक्शन का कि आपने कहाँ से वो ट्रांजैक्शन लिया। गोइंग कंसर्न का मतलब बिजनेस लंबे टाइम पीरियड तक चलेगा, वो कभी भी फ्यूचर में बंद नहीं होगा। कंसिस्टेंसी का मतलब <clears throat> financial would be draw conclusion regarding working enterprises only when allows comparison of over time. This is possible when the accounting policy practices followed by the enterprises are uniform. मतलब कि जो रेट हमने फॉलो कर दी उसी रेट को हमें हर साल क्या करना है, फॉलो करना चाहिए। जो पॉलिसी बना दी, हमें ये नहीं कि आज नई पॉलिसी बना रहे, आज नया रूल बना रहे, वो सब चीज नहीं करनी चाहिए। हमें सोच समझ कर पॉलिसी बनानी चाहिए और लंबे टाइम पीरियड तक वही पॉलिसीज को फॉलो करना चाहिए। अब बात आता है कि अकाउंटिंग कंसेप्ट्स में क्या है, कंसेप्ट कंसेप्ट क्या बताता है, necessary assumptions, rules, basic theoretical ideas. Convention क्या बताता है, convention condense customs, traditional guides, preparation of accounting state plan. अगला आता है postulates. Postulates imply basic assumptions which are expected by the all. Revenue recognition concept जो कि अपने अपनी इंपॉर्टेंट है, it provide standard for the recognition revenue. अब बात आता है कि हमारा जीएसटी, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और जीएसटी, इसमें याद रख लेना, first step in process developing accounting standard was for, formation किसके द्वारा किया गया था? इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी के द्वारा फर्स्ट स्टेप था। उसके बाद हमारा आता है इसमें आईएसी। आईएसी की फुल फॉर्म इंटरनेशनल, आईएसी की फुल फॉर्म आपको याद रख लेनी है, क्या है? International accounting standard committee. Rename, उसको रीनेम कर दिया गया किसके साथ? इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बोर्ड के साथ, कम 1973 में, ये आपको याद रख लेना है। अगला बात आता है कि मीनिंग क्या है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का, can be understood set guidelines, rules जो फॉलो करने पड़ते हैं हर ऑर्गेनाइजेशन को। पर्पज क्या है इसका? कंपेरेटिव कर पाना, स्टैंडर्ड अकाउंटिंग पॉलिसीज रहना, स्कोप ऑफ क्रिएटिविटी इन अकाउंटिंग, कहते हैं ना कि क्रिएटिविटी भी अपनी दिखा देंगे अगर ये सब चीज फॉलो नहीं करेंगे तो। बेनिफिट क्या है? एलिमिनेशन ऑफ वेरिएशन को एलिमिनेट कर दिया, हेल्प इन कंपैरिजन में हेल्प होता है, ऑडिटर को हेल्प होता है, give confidential users to accounting information. Limitations क्या है? Alternative treatment existence, choosing one particular treatment में difficult to choose another one, tendency of rigid है, they can be overlight, override और statute abide by the law of prevalence in the country. Indian accounting standard I A S, वो आई एस नहीं है, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है ये। और इसमें आपको याद रखने की जरूरत है जी ए ए पी की full form general accepted accounting principles in India. अब उसके बाद याद है क्या कि जो the institute chartered accountant of the India primary account, primary क्या होती है? Accounting organisation in India took up the task formulating. क्या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन बनाता है? ICAI, ICAI the Indian chartered accountant of India बनाती है क्या चीज? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अपने इंडिया में। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड्स एएसबी कब? इन 1997 में। ये बात आपको याद रखने की जरूरत है। फुल फॉर्म आपको याद नहीं रखोगे तब भी नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ये आपको याद होना चाहिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन बनाता है? ICAI, the Indian chartered accountant of India. अब जो मेन मेन है इसकी I F I F S की full form international financial reporting system आपको याद रखने की जरूरत है। सेबी की तो आपको याद होगी। अगला आता है हमारा गुड्स एंड सर्विस टैक्स। जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है वो इनडायरेक्ट टैक्स है, prescribe rate every supply of sales on goods. और ये किस पे अप्लीकेबल नहीं है? पेट्रोल पे, अल्कोहल पे और ह्यूमन कंजप्शन। पेट्रोल और अल्कोहल पे जीएसटी अप्लीकेबल एक्सेप्ट छोड़ रखा है इन्होंने। जीएसटी क्या है? कॉम्प्रिहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स है। Value added tax GST paid set off against GST collected, जितना कलेक्ट किया उसके अकॉर्डिंग हम बंद कर सकते हैं, पेड ऑफ कर सकते हैं। GST paid is not cost of purchase but an assets. GST is on category uniform good service all over the state. Her state में हर जगह एक ही रेट फॉलो की जाती है।
अब बात आते है एफडीआई की full form, foreign direct investment, updating gross domestic product आपको पता होना चाहिए फुल फॉर्म क्या होती है। ये एडवांटेजेस है, क्या है, डेवलपिंग नेशन मार्केट वेयर को डेवलप कर रहा है, इजी रनिंग बिजनेस में हेल्प कर रहा है, cost of goods by removing the cascading effect of indirect tax को हटाने के बाद ये हो रहा है। Then simply indirect tax regimes having one tax, fewer tax rates है, इनडायरेक्ट टैक्स मैनेजमेंट है, मेक्स गुड्स चीपर, सस्ता कर रहा है। ऐसा तो हो तो नहीं रहा, लेकिन हम तो चलो मान लेते हैं जो कर रहे हैं सही कर रहे हैं। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या है, set guidelines issued by the accounting organisation of the country, जो कौन बनाता है, आईसीआई। ये आपको याद रख लेना है। जीडीपी की फुल फॉर्म है ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये आपको याद रख लेना है। अगर आपकी किस्मत होगी तो पूछ लिया जाएगा जीडीपी की फुल फॉर्म क्या है। अब बात आती है system and basis of accounting. System of accounting में बोला है ट्रांजैक्शन में भी recorded in the books under the two system, जिसको बोला जाता है double entry system. Double entry system में क्या बोला गया है, दो एस्पेक्ट मतलब दो साइड होगी, जिसको एक साइड को डेबिट दूसरे साइड को क्रेडिट बोला जाएगा। When the aspect of the transaction are recorded in the books of account, it said the accounts are maintained under the double entry system. Once the aspect is debited, other aspect क्या होगा, क्रेडिट होगा। क्लियर है। Advantages of double entry system क्या है, कंप्लीट रिकॉर्ड है, साइंटिफिक मेथड ऑफ रिकॉर्डिंग का, अर्थमेटिकल एक्यूरेसी रखता है, help in preparing financial statement, help in tracking reduction करता है, एरर्स में डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। अब बात आती है सिंगल एंट्री सिस्टम। क्या बताया गया, single entry, under single entry system both aspect of the transaction may not record, one aspect of record another, एक को लिखा जाएगा एक को नहीं। Only the cash book and personal account are maintain. क्या बनाया जाता था, पर कैश बुक और personal account are maintain, leading to incomplete record of transaction. Hence it is also known as account for incomplete record, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, अकाउंट ऑफ इनकम्प्लीट रिकॉर्ड। एक नंबर पे पूछा जा सकता है सिंगल एंट्री सिस्टम का दूसरा नाम क्या है, अकाउंट्स फॉर इनकम्प्लीट रिकॉर्ड, ये आपको याद रख लेना है। Transaction under this system are incomplete hence unreliable. क्या है, अनरिलायबल है। Since the double entry principle is not followed, followed नहीं किया जाता किसमें, trial balance can not be prepared, prepare नहीं किया जा सकता होगा, नहीं किया जाता, which is is impossible to prepare, final account भी पॉसिबल नहीं था। Basis of accounting transaction may be entered in the books under the either two following, कौन कौन से है, कैश बेसिस और अकाउंटिंग बेसिस। इसमें साफ बताया गया है कि कैश, कैश का लेन देन हो रहा है तभी वो लिखा जाएगा, अगर कैश बेसिस पे नहीं है तो वो नहीं लिखा जाएगा। Cash basis of accounting is mainly followed by the NPO, NPO organisation के द्वारा फॉलो किया जाता था, लेकिन कंपनी एक्ट भी, कंपनी एक्ट 2013 बताता है कि हमें कैश बेसिस अकाउंटिंग को रिकॉर्ड नहीं करना है, हमें कौन सा फॉलो करना है, अकाउंट एक्रुअल बेसिस अकाउंटिंग को क्या करना है, फॉलो करना है। तो ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये मेन पॉइंट आपको याद रखने की जरूरत है। Accrual basis company act follow करता है और जो कैश बेसिस अकाउंटिंग है वो किसके लिए सूटेबल था, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए। क्लियर है बात। नेक्स्ट आता है रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजैक्शन। पहला आता है source and rules of debit and credit. <coughs> कोशिश है कि आपकी पूरी खत्म करने की है, जितना थ्योरी है पोर्शन है इसमें। अगर आपको लाइक अगर पसंद आ रही है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर करिए बीच में देखते हुए, पसंद आ रही है तो class. Business transaction are exchange for economic consideration between the parties and hold effect that are recorded in the two or more accounts. Business transaction are usually evidence and appropriate document such as, जिसको बोला जाता है कैश मेमो के बेसिस पे लिखा जाता है, एविडेंस के बेसिस पे लिखा जाएगा, invoice, sales bills, pay in bill, cheque, sales, salary receipt, a document which provide evidence transaction on the base entry is made subsidiary books में, उसको क्या बोला जाता है, सोर्स और voucher. These are known as supporting documents बोला जाता है। अब बात आती है कि सपोर्टिंग और सोर्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है। Cash memo, cash memo when goods are sold for cash, cash बेचते हैं तब क्या दिया जाता है, कैश मेमो। इनवॉइस, जब गुड्स क्रेडिट पे बेचा जाता है तो इनवॉइस प्रिपेयर किया जाता है। तो ये बात याद रख लेना, कैश मेमो पूछा जा सकता है जब गुड्स को कैश में बेचा जाता है, इनवॉइस कब, जब गुड्स को क्रेडिट पे बेचा जाता है। रिसिप्ट वाउचर, जब पैसे दे दिए जाते हैं तो वो हमें रिसिप्ट देता है। पे इन स्लिप एक तरीके का, जब बैंक में हम पैसा डिपॉजिट करते हैं तो बदले में हमें क्या देता है, एक रिसिप्ट देता है जिसको हम बोलते हैं पे इन स्लिप। अगला बताता है चेक। चेक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, pay on demand drawn upon the bank, pay to specific amount of money. Debit note क्या होता है, this document is prepared when the person partially account is debited with usually done in two circumstances. कौन कौन से, सेलर या if undervalued by the purchaser if the goods have been overvalued. Credit note किया जाता है, document prepared when the person partly account is be to be credited when is usually done under two circumstances. अगर आपको ऐसे भी याद नहीं रखता तो सेल्स अकाउंट हमारा क्या होता है, क्रेडिट होता है, तो जब सेल्स रिटर्न वापस आएगा तब हम क्या नोट बनाएँगे, तो नोट बनाएँगे क्रेडिट नोट। और अगर परचेज हमारा कौन सा अकाउंट है, डेबिट है, परचेज रिटर्न आएगा तो क्रेडिट होगा, तो अपोजिट अकाउंट बनाएँगे क्या चीज, डेबिट नोट। इससे याद रख लेना, परचेज नोट पे हम डेबिट, परचेज रिटर्न पे हम डेबिट नोट बनाएँगे, सेल्स रिटर्न पे हम क्या बनाएँगे, क्रेडिट नोट। क्लियर है बात। नेक्स्ट आता है अकाउंटिंग वाउचर्स क्या होता है। देखो, based on supporting accountant before making the entries, books records detail the accounting debit or credit on the document. It reflects the accounting voucher. These accounting voucher are cash voucher. These are prepared at the time of receipts and payment of cash. Non-cash vouchers क्या होता है? These are prepared on the non-cash transaction like credit sale, credit purchase. तो क्या बनाया जाता है, नॉन कैश या जिसको बोला जाता है ट्रांसफर वाउचर। क्या बोला जाता है, ट्रांसफर वाउचर। अगर आज का क्वेश्चन आपको कम्युनिटी पोस्ट में डाला हुआ है वो यही था, transfer voucher, purchase of goods, purchase of furniture उधार खरीदता है तो उसका आंसर क्या होगा, transfer voucher. A transaction which one, a transaction with one debit one credit is simply transactions and the accounting voucher prepared for the transaction, उसको बोला जाता है ट्रांजैक्शन वाउचर। जिसकी केवल एक डेबिट साइड होगी, एक बार क्रेडिट होगा, उसको बोला जाता है transaction voucher, transaction voucher. Transaction with multiple debit multiple credit मल्टीपल डेबिट और मल्टीपल क्रेडिट जब होता है उसको बोला जाता है complex transactions and the accounting voucher prepared for such transaction is known as complex voucher और जर्नल वाउचर। उसको क्या बोला जाता है? जर्नल वाउचर बोला जाएगा। बात याद रखना, मल्टीपल तो क्या है? डेबिट है, मल्टीपल क्रेडिट है तो क्या कॉम्प्लेक्स वाउचर और क्या बोला जाएगा उसको? जर्नल वाउचर। अब बात आता है कि अकाउंटिंग इक्वेशन, और जो आज वाला था, आज वाले क्वेश्चन में गिवन था क्या चीज, मल्टीपल तो क्या हो रहा है, शायद मल्टीपल डेबिट था लेकिन एक साइड क्या हो रही है, क्रेडिट हो रही है, तो उसको बोलेंगे हम डेबिट वाउचर। मल्टीपल, मल्टीपल क्या हो रही है, क्रेडिट हो रही है और डेबिट एक बार हो रहा है, उसको बोला जाता है क्रेडिट वाउचर। और दोनों अगर एक साथ गिवन है, दोनों एक साथ गिवन है, जब दोनों एक साथ गिवन है, जब दोनों एक साथ गिवन है उसको बोला जाता है कंपाउंड वाउचर। क्या बोला जाता है? कंपाउंड वाउचर। जब ये बात याद रख लेना, लोग बाग बहुत कंफ्यूजन हो रहा है, जो क्वेश्चन दिया है सर उसमें कंपाउंड वाउचर होगा। कंपाउंड वाउचर कब होगा? जब उसमें स्पेसिफाई किया हो multiple debit one times credit and multiple credit one times debit, that is known as compound voucher. अगर सिंपली गिवन है मल्टीपल डेबिट है और एक बार क्रेडिट है तो वो डेबिट वाउचर, मल्टीपल क्रेडिट है और एक बार डेबिट है तो वो हमारा आ जाएगा क्रेडिट वाउचर। क्लियर है बात, ये आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा आता है accounting equation. Accounting equation replace relationship बताता है assets and with liability and owners की। अकाउंटिंग इक्वेशन की फोर क्या है, एसेट्स हमेशा बराबर होगा कैपिटल प्लस लायबिलिटी के। अंडर डबल एंट्री सिस्टम ये बनाया जाता है। एवरी ट्रांजैक्शन है डबल इफेक्ट है। तो rules of debit and credit हमें पता है, ट्रेडिशनल अप्रोच फॉलो करते हैं हम। कौन सा ट्रेडिशनल अप्रोच? पर्सनल अकाउंट क्या होता है, जो पर्सनल से रिलेटेड होता है, नेचुरल नेचुरल ह्यूमन बीइंग से। ये पर्सनल अकाउंट के तीन पार्ट है, artificial personal account, bank, company, मतलब जिसको हमने माना है कि ये भी एक आदमी है। रिप्रेजेंटेटिव की पहचान है कि वो आदमी जिससे हमने पैसा लेना है, पैसा देना है फ्यूचर में, वो रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। इसकी सबसे अच्छी पहचान है क्या, प्रीफिक्स में, सफिक्स में, प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग, एक्रूड, अनअर्न्ड मिलेगा तो वो हमारा रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट बोला जाता है। अब बात आता है कि हमारा impersonal account, these accounts are not personal like computer, building, can. तो ये इनको किसमें बांटा गया, रियल अकाउंट। रियल अकाउंट जो भी अकाउंट थिंग से रिलेटेड है, चीज वस्तु से रिलेटेड है, उसको रियल अकाउंट बोला जाता है। नॉमिनल अकाउंट जो भी खर्चे, लॉसेज, इनकम, गेन से रिलेटेड है वो नॉमिनल अकाउंट है। गोल्डन रूल्स हमें याद होना चाहिए। पर्सनल अकाउंट का debit the receiver, credit the giver. Real account का debit what comes in, credit what goes out. Modern nominal account का debit all expenses and credit all incomes and gains. Modern modern approach पे accounts are classified in five categories. Traditional पे तीन में, मॉडर्न में पांच पे। एसेट्स क्या होती है, लायबिलिटी क्या होती है, कैपिटल क्या होती है, रेवेन्यू क्या होती है, एक्सपेंस क्या होता है, ये आपको बता दिया गया। The fundamental rule to be followed by the change in assets.
अगर for recording in assets and losses, increase in assets क्या करेंगे, डेबिट, डिक्रीज इन एसेट्स क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। इंक्रीज इन एक्सपेंसेस क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, डिक्रीज इन लॉसेस को क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। For recording change in liability and capital revenue gains, increase in liability क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, डिक्रीज करेंगे क्रेडिट में, इंक्रीज कैपिटल करेंगे क्रेडिट को, डिक्रीज कैपिटल करना होगा तो क्या करेंगे, डेबिट, इंक्रीज रिवेन्यू को क्या करेंगे, क्रेडिट, डिक्रीज करना होगा तो क्या करेंगे, डेबिट। अब कीवर्ड आपको याद रखने की जरूरत है, क्या है कीवर्ड्स आपके देखिएगा। कॉम्प्लेक्स वाउचर, कॉम्प्लेक्स वाउचर और जनरल वाउचर क्या बोला जाता है, मल्टीपल डेबिट है, मल्टीपल क्रेडिट है, उसको कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं। Accounting voucher prepared for the such transaction, उसको क्या बोला जाता है, कॉम्प्लेक्स वाउचर या general voucher. Voucher supporting voucher या अकाउंटिंग वाउचर। सपोर्टिंग वाउचर क्या होता है, external supporting voucher, internal. Accounting voucher में होता है cash voucher, non cash voucher. Cash voucher होता है debit voucher, pay in slip, credit voucher. Non cash transaction voucher क्या होता है, invoice, debit note, credit note. ये आपको याद रखने की जरूरत है, ये इंपॉर्टेंट है आपको कि एक नंबर इसमें से जरूर मिलेगा। Complex voucher, general voucher, compound voucher, voucher कितने तरीके के होते हैं, supporting voucher, accounting voucher, supporting voucher, external supporting voucher, internal, accounting voucher कितने होते हैं, cash voucher, non cash voucher. Cash voucher में डेबिट नोट वाउचर आएगा, पे इन स्लिप आएगा, क्रेडिट वाउचर आएगा, और नॉन कैश में आएगा क्या, इनवॉइस, डेबिट नोट और क्रेडिट नोट। मतलब नॉन कैश वाउचर मतलब उधार है, तो उधार जब सामान बेचेंगे डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, तो ये याद रख लेना। कैश वाउचर में आ जाएगा debit voucher, pay in slip, credit note. अब आता है कि हमारा जर्नल, जर्नल का मतलब क्या है, तब business transaction firstly record primary entry, और जिसको क्या बोलते हैं ओरिजिनल एंट्री, उसको बोला जाता है जर्नल में। अब बात आती है कि transaction are recorded in chronological order, systematic is लिखा जाता है। Process of recording the transaction उसको क्या बोला जाता है, journalising. Entry made for the books, जिस एंट्री बनाई जाती है बुक्स में वो बोला जाता है journal entry. Journal entry can be classified in two, simple और compound. Transaction one debit one credit तो सिंपल एंट्री है। जब one debit two more, one और two more credit vice versa तो compound entry, journal entry. Functions क्या है जर्नल के, transaction are analysis according to the debit credit aspect, then finding out the each transaction will be financial effect. Transaction are recorded with a brief narration. It contains chronological order of transaction. Advantages क्या है, information can be easily obtained with the help of narration. Mandatory of every transaction क्या है, मैंडेटरी है जिससे हमें समझ में आ सकता है, चांस ऑफ एरर मिनिमाइज हो जाता है। <clears throat> They are form on the basis of posting entries into ledger. Opening entry क्या होती है, opening entry is entry pass to record the opening balances of accounts of previous year. Previous year का जो बैलेंसेज है उनको फर्स्ट साल के शुरू में लिखेंगे तो उसको लिखने को हम क्या बोलते हैं, ओपनिंग एंट्री। अब बात आती है कैश बुक। कैश बुक क्या होती है, कैश बुक एक बुक है जहाँ पे which all the transaction related to cash receipt, cash payments are recorded. Cash book क्या है, सब्सिडरी बुक है as well as principal book भी है। कैश बुक अपने आप में क्या है, सब्सिडरी बुक भी है और अपने आप में प्रिंसिपल बुक भी है।
उसके बाद देखिए जब it records all the cash transaction. Ledger accounts are prepared on the basis of cash books account. जो सब्सिडरी बुक्स है उसके बाद हम क्या बनाते हैं, लेजर बनाते हैं। लेजर में लिखने को हम क्या बोलते हैं, पोस्टिंग। बुक्स में लिखने को हम बोलते हैं जर्नल जर्नलाइजिंग। और क्लियर है बात। एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, बन सकता है सब्सिडरी बुक्स लेजर में लिखने को क्या बोलते हैं, पोस्टिंग बोलते हैं। This is the original entry book of a subsidiary. Cash book represents the cash account. Cash balance is directly entered into the trial balance from the cash book. Therefore, it is a part of, हम इसलिए भी कह सकते हैं कि कैश बुक से डायरेक्ट लेजर में लिख सकते हैं, तो एक हम कह सकते हैं कि कैश बुक क्या है, एक तरीके का कैश अकाउंट भी है, किसका, लेजर का। Hence it is treated as principal book भी बोला जाता है या प्रिंसिपल बुक ऑफ अकाउंट बोला जाता है। The cash book is the both, both subsidiary book भी है, प्रिंसिपल बुक भी है, और it is also known as journalised ledger. इसको क्या बोला जाता है, जर्नलाइज लेजर भी बोला जाता है। सिंगल कोस, कॉलम कैश बुक में क्या होता है, record all the cash transaction of the business in chronological order to complete record cash and cash payment. Double column में क्या रहेगा, या तो हमारा रह सकता है two column amount of each cash book, one cash other bank हो सकता है। The bank balance is in the same way as cash column. However the bank column there may be क्या हो सकता है, credit balance of because overdraft taken from the bank. Overdraft is a situation where when the cash withdrawn from the bank excess the amount of deposit. Overdraft का मतलब है ज्यादा पैसा निकाल रखा है बैंक से जितना डिपॉजिट है उससे। उसके बाद देखिएगा कहाँ चला गया भाई, ये देखिएगा, ये हो गया था ना कैश बेसिस, हम्म, हाँ याद है। अब बात आती है कि petty cash book. Petty cash book क्या होता है, the book is use to record payment of petty expenses. किसके लिए, petty payment of petty expenses which are smaller denomination like as post, stationery, conveyance, refreshment. तो क्या बनाते हैं हम, पेटी कैश बुक। एडवांटेजेस क्या है, it save maintaining cash book क्या है, saves the time of main cashier, helps in controlling the petty expenses. Posting from petty cash book is made at the end of specific period. It saves the time of sp-, simplify the posting. When the expenses are re-, uh, reimbursed the petty cashier, these are checked by the main cashier. It reduce the chance of error. Under the imprest system में क्या बोला गया है, देखो Under the imprest system fix amount advance is given to the petty cashier. क्या फिक्स अमाउंट दे दी जाती है petty cashier to, to make the payment के लिए। The amount given to petty cashier is known as imprest amount. उसको क्या बोला जाता है? Imprest amount. The amount is determined on the basis of the past experience in such a way that is sufficient to meet requirement for a given period. The period may be week, fortnight और मंथ। जो पीरियड हो सकता है वो वीक का भी हो सकता है, फोर्टनाइट का भी हो सकता है, मंथ का भी होता है। At the end of a period the expenses paid by the petty cashier are reimbursed to him. जितना खर्चा हुआ है उसको वापस कर दिया जाता है उतने बैलेंस के लिए। He will again have a imprest amount in the beginning of next period. जितना बिगनिंग है उतने में फिर दोबारा उसको मिल जाएगा। सपोज बैलेंस मिला उसका हजार रुपए और खर्च हो गया उसका पांच सौ रुपए, तो इसका मतलब कमी कितने की है? पांच सौ रुपए, तो पांच सौ रुपए और मिल जाएंगे उसको, हजार रुपए बराबर हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये रूटीन चलता रहता है। Petty cash book can be prepared in two format. One is simple petty cash book which is used not used in practical. The second is analytical petty cash book. तो एक क्वेश्चन यहां से पूछ करके आ सकता है, आ सकता है पूछ के क्या कि पेटी कैश बुक में कौन सा अकाउंट, मतलब कौन सी कैश बुक क्या है सूटेबल है। तो एनालिटिकल पेटी कैश बुक क्या है सूटेबल है, सिंपल पेटी कैश बुक क्या है सूटेबल नहीं है। अब बात आती है सब्सिडरी बुक्स और लेजर क्या होते हैं। <coughs> बस अब तो हो गया और थोड़ा सा टाइम है। क्या देखिए परचेज में purchase book all credit purchase लिखा जाएगा, purchase return all goods return purchase are recorded. Sales book में क्रेडिट सेल्स लिखा जाएगा, सेल्स में जो वापस आ गया जनरल पर्पज, इनके अलावा जो बच गया वो कहाँ लिखा जाएगा, all the maintains maintain to record the transaction who do not find place, कहीं भी नहीं लिखा जाता इन सब्सिडरी बुक्स, तो वो कहाँ लिखा जाएगा जनरल प्रॉपर, या इसको क्या बोला जाता है जनरल रेजिडुअल। एक मार्क्स यहाँ से पूछ सकता है जनरल प्रॉपर और general residual. Purpose of main subsidiary books का क्या है, सेम टाइम्स ऑफ एफर्ट्स है, डिवीजन ऑफ वर्क है, more responsible accountable to book to assign them है। एडवांटेजेस क्या है, डिवीजन ऑफ वर्क मिल जाता है, सिंपली सिंप्लीफिकेशन एफिशिएंसी है, सेव टाइम बचाता है, अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन मिल जाता है, फैसिलिटी ऑफ चेकिंग है। लेजर क्या होता है, all the entries recorded in journal are subsequently classified and grouped into the different accounts. Transactions related to similar nature are categorized similar nature के accounts में लिखा जाएगा। One head separate book, जिसको क्या बोला जाता है, वन हेड सेपरेट बुक्स किसको बोला जाता है, लेजर को। The process of transferring entries, entries को ट्रांसफर करना फ्रॉम जर्नल टू लेजर, उसको क्या बोला जाता है, posting. Ledger is the principal book, ledger को क्या बोला गया है, प्रिंसिपल बुक है ऑफ Accounts, Accounts की।
Which the main each account can be obtained. Account in the form of किस शेप में रहता है, टी शेप में, and have two side, left side represent debit, credit side represent credit. Once the entry are posted into represented account, the balance are accounts are obtained. किस फॉर्म, किस शेप में होता है, टी शेप में होता है, प्रिंसिपल बुक होती है, और एक बार लिख दिया तो उसके बाद क्या निकाला जाता है, बैलेंस निकाला जाता है। Only real account and personal accounts are balance. कौन से अकाउंट बैलेंस किए जाते हैं, रियल अकाउंट और पर्सनल अकाउंट का बैलेंस किया जाता है। Nominal accounts are not balance as the balance is and is transfer to trading account and profit and loss account में। क्लियर है बात। नेक्स्ट हमारा आता है कि डिफरेंस क्या है जर्नल एंट्री और लेजर में। Journal entry primary entry book है, ये फाइनल एंट्री बुक है। सोर्स ऑफ वाउचर पे लिखा जाता है, एंट्रीज के बेस पे इसमें लिखा जाता है। Recording transaction chronological order, calculate the balance in every year, not balance real और पर्सनल अकाउंट का क्या किया जाता है, बैलेंस किया जाता है। प्रोसेस ऑफ मेकिंग एंट्री को क्या बोला जाता है, जर्नलाइजिंग। इसमें क्या बोला जाता है, posting. Do not have direct relation with the final account, direct relation है किसके साथ, प्रिपेयरिंग फाइनल अकाउंट। उसके बाद आता है balancing of account. Accounts in a ledger periodically balance, कब, periodically, generally at the end of accounting period. तो आपसे पूछा जा सकता है कि लेजर बैलेंस कब बनाया जाता है, एट द एंड ईयर या फॉर द ईयर एंडेड, तो वो आप देख लेना कब, at the end of accounting period. With the objective और सर्टेन क्या, precious financial position of the firm with the grad. Balancing of accounts means two sided are total difference between them is inserted one sided which has less balance to make total equal. The well balanced balance CD are written against the amount differences between two sides. The amount of balance is brought down next year accounting period. In the case of debit side exceeds the credit side differences, credit side, if the credit side exceeds the debit side, the difference two appears. Debit side is called debit or credit balance. The account of expenses, losses, gain, revenues are not balanced but are closely by the transferring profit and loss account. जो नॉमिनल अकाउंट है उनको क्या नहीं किया जाता, बैलेंस नहीं किया जाता, क्योंकि they are close by the transferring to profit and loss account. अब बात आती है कि हमारी बैंक रिकॉन्सिलिएशन स्टेटमेंट क्या है। Bank reconciliation statement prepared to reconcile the bank balance as per cash book. क्या चीज, bank balance as per cash book with the balance as per passbook और bank statement by showing the item difference. कारण क्या है डिफरेंस का, ड्यू टू डिफरेंट टाइमिंग और error made by the business और बैंक। टाइप्स ऑफ डिफरेंसेस क्या है, transaction shown on the cash book only. क्या है, cheque issued but not yet presented, cheque deposit into bank not credited, cheque deposit into bank but dishonour, transaction shown in passbook only. कौन कौन से होता है, इंटरेस्ट दे दिया credit by bank, interest charge कर लिया, बैंक चार्ज कर लिया, डायरेक्ट डिपॉजिट कर दिया, payment made by the government, payment collected by the bank, bills collected, dishonour. तो ये सब हमारे क्या एरर्स कौन कौन से थे। It may be possible to while recording the cash book the accountant may have committed some errors.
Errors may be committed by the bank in the bank in the firm's account, firm के अकाउंट में। This is this error is also cause many difference balance bank balance shown by the cash book and passbook. Need for preparation of BRS क्यों? It helps in management checking accuracy entries recording in the cash book. It helps in keeping track checks sends the bank, bringing any find out the error का पता चल जाता है। Regular reconciliation discourage the staff of the firm or the bank um, embezzlement of the fund. For the purpose of audit, bank balance shown in the balance sheet must be support by the bank statement. जब ऑडिट होगी तो बैंक बैलेंस दिखाया जाएगा with the help of the bank statement, तो वो क्या बताता है, ट्रू बताता है। <coughs> Steps in preparation bank reconciliation कैसे बनाया जाता है, comparing the bank column of cash book with the passbook और bank statement. This tip, this step helps in finding the क्या cures the difference between the bank balance shown by the cash book और by passbook. When a bank statement or passbook is received by the bank, it should compare the point differences between noted down. Check issued but not presented, check deposit but not collected, check deposit by the bank. Preparation of bank reconciliation, bank reconciliation statement. There are two formats to use. Prepare bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement may be started either with the bank balance shown by the cash book or the bank balance shown by the passbook. The point of difference is adjusted according to the, according to find the balance shown the other. If the bank reconciliation statement with start with bank balance as per cash book, after adjustment we can find out the bank balance shown by the passbook. Alternatively, if it is started with the bank balance shown by the passbook, we shall find out the bank balance shown by the cash book. मतलब दोनों अपोजिट है। तो ये फॉर्मेट है बैंक रिकॉन्सिलिएशन स्टेटमेंट का। डेबिट कौन कौन से आइटम किए जाएँगे, डेबिट और bank balance as per cash book. Cash book का गिवन है तब हम क्या क्या करेंगे। Cheque issued, drawn but not yet presented, ये सिंपल याद रखना है। Interest allowed but not credited, cheque issued, cheque directly deposit कर दिया, उनको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। Cheque paid into bank but omitted to enter in bills payable retired, cheque issued but dishonour, cheque deposited in bank but excess amount was credited, any amount wrongly credited in the bank. और लेस क्या करेंगे, ये कब है, जब बैंक बैलेंस गिवन है कैश बुक का, चेक डिपॉजिटेड और paid into bank yet not collected, interest on overdraft, bank charges, over collection, insurance premium, rents दे दिया, cheque deposit into bank but dishonour, discount in BR, deposit, Cheque enter into cash book, cheque deposit into bank, amount wrongly debited by the bank. और लास्ट में क्या निकल के आएगा, credit balance as per passbook, credit balance निकल कर आएगा एज पर द पासबुक। अगर हमारे पास बैलेंस गिवन है overdraft as per the passbook, debit balance as per passbook हमारे पास गिवन है, तो क्या ऐड करेंगे, cheque deposit but paid into bank but not yet collected, interest overdraft, bank charges, insurance premium, cheque deposit into bank but not dishonoured, B R discounted, dishonoured, B R deposit into bank but dishonoured, cheque entered, cheque deposited in the bank but credited fewer amounts, amount wrongly debited. Less क्या करेंगे, cheque issued but not yet presented, interest allowed, cheque directly deposited, cheque paid into bank but omitted, all bills payable retired, cheque issued but dishonoured, cheque deposit in bank but excess, amount wrongly deposit. जो आपको क्वेश्चंस में कराया था तो उससे अब आप देख लीजिएगा क्या माइनस करना है क्या प्लस करना है। तो अब बात आती है कि हमारा पासबुक, पासबुक क्या है, एक स्टेटमेंट है, it provides the bank to its account holder in the form of small books, ठीक है। Causes of difference cash book और पासबुक में क्या आता है, टाइमिंग डिफरेंस और ट्रांजैक्शंस का और एरर ऑफ कमिटमेंट का। क्लियर है बात ना। बात आता है, अब आता है हमारा डेप्रिसिएशन। क्या आता है, डेप्रिसिएशन। इसमें सबसे पहले बात याद रखने की, depreciation is a gradual and permanent decrease in the value of fixed asset, permanent decrease in the value of fixed asset, tangible assets, जिसको किसने दिया है, आर एन कैटर ने दिया है। तो अब बात आती है कि डेप्रिसिएशन क्या होता है। In every business there is a certain assets, fixed assets, there are needed to conduct the business operations. Of example assets, building, plant and machinery. The assets definite span of time after the expiry the assets will lose their useful for the business operation. मतलब कि एक किसी भी चीज की एक टाइम पीरियड होती है, उसके बाद मतलब वो बेनिफिशियल नहीं होता, आउटडेटेड हो जाता है या खराब होना चालू हो जाता है, तो जो वो अमाउंट डिक्रीज होती है उसको क्या बोला जाता है, डेप्रिसिएशन। कहने का मतलब मोटे मोटे हिंदी के तौर पे भाषा में आप समझिए। फीचर्स क्या है, डेप्रिसिएशन परमानेंट है, decline in the value of fixed assets except land को छोड़ करके। When the value of an assets is reduced due to depreciation it can not be restored at the original cost. Depreciation is gradually continuous process because the value of assets will decline either by the constant use or obsolescence or due to expiry of time. Depreciation is the not process of valuation of assets but the allocation. क्या है, वैल्यूएशन नहीं है, allocation of the cost of assets to its life of span. Allocation है, वैल्यूएशन नहीं है। It decrease only the book value of assets, not the market value. The depreciation is used, depreciation is used only in respect of tangible fixed assets पे। The term is not used for wasting, wasting assets पे वर्ड यूज नहीं किया जाता, such as mines, oil wells, etcetera.
It is a non cash expense है। कैसा है? नॉन कैश एक्सपेंस है और नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, मतलब नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है या ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, ये बताओ। है तो ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, लेकिन ये नॉन कैश एक्सपेंस है, not involve in cash outflow. अब क्लोजेस क्या है? कांस्टेंट यूज है, एक्सपायरी ऑफ टाइम है, एक्सपायरी लीगल राइट्स है, ऑब्सोलेंस है, एक्सीडेंटल है, डिप्लेशन है, परमानेंट फॉल इन मार्केट प्राइसेस है। अब बात आती है कि हमारा क्या factor after affecting depreciation. It is possible to calculate the actual and true amount of depreciation. It can be only estimated by the keeping view factor. कौन से? Total cost of assets, estimate useful life of asset, estimated scrap value. अब बात आता है कि जो हमारे मेथड्स हैं डेप्रिसिएशन के, वो कितने मेथड्स हैं? है तो बहुत सारे, लेकिन आपको याद करने की या समझने की जरूरत है केवल एसएलएम मेथड और written down value method according to your syllabus. Clear है बात? A method of depreciation in which cost of assets is spread uniformly over the life of time, writing of the fixed amount every year. Written down value method में क्या बोला गया है? Which the fixed rate of amount depreciation is charged on the books value of assets of over its useful time, remains fixed during the useful time, reduce हर साल क्या होती रहती है, कम रहती है। इनिशियली क्या है, लो है, इनिशियली हाई है। Increasing trends remains constant. Assets with negligible, negligible repairs and maintenance like leases, copyright, assets whose repairs increases, increases as they get older like machinery, vehicles. Advantages क्या है SLM के? It simply understand and apply. Assets value can be complete return of by using this method. Assets can value made zero हो सकती है किसमें? SLM method में। It is easier to compare profit equal installment of depreciation is charged every year. It is useful for those assets whose usage is based on the constant basis. Advantages of a written down value method का क्या है? Advantages, method is simple to understand, the easy operate, the annual amount of annual depreciation reduce the reducing balance of assets. The amount of depreciation is higher in early area when the machine is efficient, the cost of repair is low. और एक बताना है आपको इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग।
कौन सा डेप्रिसिएशन का मेथड फॉलो किया जाता है, लीगल है, तो वो कौन सा है? रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। एक नंबर में पूछा जा सकता है। Method of recording depreciation, charging to assets, creating provision for depreciation, treatment of disposable account. तो मेथड ऑफ रिकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन या तो चार्जिंग टू एसेट डायरेक्ट कर देंगे, या प्रोविजन बनाएंगे, या treatment for disposal of account. अब बात आता है कि डेप्रिसिएशन क्या होता है। Depreciation refers to the physical deterioration by the exhaustion of natural resources, मतलब natural resources, oil mines, mines हो गई, ऑयल वेल्स हो गए, क्या होना है, कम हो रहे हैं। Due to mining extraction the life stock of mineral oils is depleted, reduced, कम हो रहे हैं। In such case assets usually depreciated is charged on the basis of quantity produce, उस पर क्वांटिटी प्रोड्यूस के बेसिस पे डेप्रिसिएशन लगाया जाता है और उसको क्या बोला जाता है, डेप्रिसिएशन। अमोर्टाइजेशन मतलब return of the intangible assets like patent, copyright, trademark, franchise, lease hold by which have the eliminates, मतलब अमोर्टाइजेशन वर्ड यूज किया जाता है writing of the intangible asset. Obsolescence का मतलब होता है due to technology advancement the certain using assets become the outdated. कोई नई टेक्नोलॉजी आ गई और पुरानी वाली मशीन हमारी क्या हो गई, अब बेकार हो गई, तो इसका मतलब वो क्या हो गई, ऑब्सोलेंस, मतलब आउटडेटेड हो गई, तो उसको क्या बोला जाता है, ऑब्सोलेंस। इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है ऑब्सोलेंस का मतलब क्या होता है। नेक्स्ट उसके बाद हम चलते हैं प्रोविजन <coughs> Revision पे, Revision बोल रहा हूं, रिजर्व पे। अब इसमें देखिएगा बिल्कुल सिंपल सा है, कुछ नहीं है, थोड़ी देर का और खेल है और थोड़ा समझ लीजिएगा। इस क्लास को पूरी देखोगे ना तो आपको पूरा कंसेप्ट पता चल जाएगा कि इस चैप्टर में क्या चीज है, क्या चीज हमने पढ़ा है, हमारा मतलब तुरंत Revision होता चलेगा, भाई ये चीज है और इसको ये बोलते हैं, ये बोलते हैं। पेपर इसी से मिलेगा। दो से तीन क्वेश्चन तो मैंने आपको दिखा रखे हैं जो एनवीएस में डायरेक्ट इसी वर्ड टू वर्ड लाइन से पूछा गया है। बिजनेस स्टडी में मैंने आपको बता दिया था। अब बात आता है provision. Provision are the amount that are created against the profit, profit के अगेंस्ट बनाया जाता है। देखो कैसे भी याद नहीं रखता तो एक चीज याद रखना, P for provision, P for profit, मतलब कि प्रॉफिट हो या नहीं हो प्रोविजन बनाया जाएगा। Against the profit to meet non liabilities के लिए, amount of which is uncertain. A few example, provision for doubtful debt, provision for depreciation, provision for taxation, provision for discount debtor. Reserves क्या है, क्रिएटेड स्टैंडर्ड फाइनेंशियल पोजीशन को स्टैंड करता है, future growth created out the profit earned, कमाया है बिजनेस के तब बनाया जाएगा। अब बात आती है कि रेवेन्यू रिजर्व जनरल रिजर्व में क्या डिफरेंस है।
Revenue reserve, it is created out of the revenue profit, revenue earned from normal activities. General reserve, when reserve is created without any specific purpose, then the reserve is called general reserve. When reserve is created without any specific purpose, मतलब कोई पर्पस नहीं है फिर भी हमने रिजर्व बना दिया, जनरल रिजर्व। स्पेसिफिक पर्पस मतलब उस चीज के लिए हमने रिजर्व बनाया, वो चीज हो सकती है, इससे बचने के लिए जब हमने रिजर्व बनाया, मतलब स्पेशल पर्पज के लिए जब रिजर्व बनाया, उसको बोला जाता है specific reserve. Debenture redemption reserve, investment fluctuation reserve, dividend equalisation reserve, workman compensation fund. Capital reserve क्या होता है? Created out of capital profit से बनाया जाता है, from the other than normal activities से, such as sale of fixed assets. These are the examples of capital reserve. कौन सा है? Premium on issue of shares, premium on issue of debenture, premium on redemption, profit on redemption of debenture, profit on sale of fixed assets, profit on reissue of forfeited share, profit by incorporation. ये हमारा डिफरेंस गिवन है रिवेन्यू रिजर्व का और कैपिटल रिजर्व का। Revenue reserve some money retained by the business so meet out of future contingency. Capital reserve allowed to fund that is created financial long-term projects, right of capital expenses. Revenue profit of the firm is a source of revenue. Capital profit है capital reserve का। Based on type of reserve can be utilized any particular purpose, लेकिन capital के purpose के लिए ही use किया जाएगा, capital losses को पूरा करने के लिए। It is freely available for distribution as a dividend. It is not available for distribution as a dividend. उसके बाद आता है कि ओपन रिजर्व। ओपन रिजर्व क्या होता है? These are those reserve which are shown in the liability side of balance sheet. Liability की बैलेंस शीट की साइड में दिखाया जाएगा, उसको क्या बोला जाता है? Open reserve. These are not shown on the balance sheet, are kept secret. जो बैलेंस शीट में नहीं दिखाया जाता उसको secret reserve. If the reserve is invested outside the business in securities, उसको क्या बोला जाता है? रिजर्व फंड। तो ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है, की पॉइंट बनाया हुआ है, तो आप लोग देख लीजिएगा। Open reserve, secret reserve, reserve fund क्या होता है, कंफ्यूजन होना नहीं है। जैसे कंपाउंडिंग वाउचर में आप डिफरेंस नहीं पता कर पा रहे हैं, डेबिट वाउचर और क्रेडिट वाउचर, तो वो आप लोग देख लेना। क्लियर है बात? अब बात आता है कि हमारे ट्रायल बैलेंस और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। ज्यादा बचा नहीं है अब तो, थोड़ा सा बचा है, खत्म करते हैं इसको जल्दी से। ट्रायल बैलेंस क्या है? <coughs> It is a statement showing the balance of total deposit और क्रेडिट्स का accounts in ledger with the verify arithmetical accuracy. Arithmetical accuracy के लिए हम क्या बनाते हैं? Trial balance posting into the ledger account. Objectives क्या है? The main objective of preparing trial balance, ascertain arithmetical accuracy और locating error, helps in preparation of final account. Limitation क्या है? Transaction that are not recorded can not be found. Wrong amount लिख दी उसका पता नहीं चलेगा, रॉन्ग एंट्री बना दी उसका पता नहीं चलेगा, कंप्लीट पोस्टिंग ओमिशन तो उसका पता नहीं चलेगा, posting of complete entry more than once उसका भी नहीं पता चलेगा। प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस बनाने के बैलेंस मेथड है, क्या है, बैलेंस मेथड है। तो बैलेंस मेथड में क्या बताया गया है देखो, in this method trial balance has three column. कितने कॉलम है, three column. The first column is the head of the account, second column is the writing debit balance, third column is the credit balance. तीन कॉलम से बनाया जाता है बैलेंस मेथड में। Each account is ledger, every ledger is balance, balance is carried down the trial balance. जो बैलेंस है जर्नल का वो हम कहाँ लिखते हैं, ट्रायल बैलेंस में। Various types of error, error भी पाई जाती है और it is used and help in क्या बनाने में हेल्प करता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब बात आती है errors, error of omission, error of commission, error of principle, error of compensating. तो चार टाइप्स की एरर है। Error caused due to omission मतलब लिखना ही छूट गया, उसको बोला जाता है error of commission. Caused wrong recording of transaction, wrong totalling कर दिया, रॉन्ग कास्टिंग कर दिया, रॉन्ग बैलेंसिंग कर दिया, उसको बोला जाता है कमीशन। रिवेन्यू को कैपिटल नेचर मान लेना, कैपिटल नेचर को रिवेन्यू नेचर मान लेना, एरर ऑफ प्रिंसिपल है। Compensated two or more account committed in such way that they nullify the effect of each other, one the debits and credit. Rectification of error, error affecting only one account can be rectified by the explanatory note. जो केवल वन साइडेड एरर है उसको हम रेक्टिफाई कर सकते हैं एक्सप्लेनेटरी नोट से by passing journal entry. Error with two or more than two accounts rectified by the passing journal entry. Errors जिसकी दो और दो से अधिक अकाउंट क्या है, more than accounts are rectified by passing journal entry. Suspense account, suspense account is account which is difference in the trial balance is put until such time that errors are located और rectified. जब तक एरर का पता नहीं चल जाता और रेक्टिफाइड नहीं हो जाती तब तक हम क्या खोलते हैं, सस्पेंस अकाउंट ओपन करते हैं। क्लियर है बात? इट इज फैसिलिटेटिंग, जो हेल्प करता है कि इसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट में even when the trial balance does not tally. Disposal और suspense account, when the all errors are located, rectified and suspense account stands dispose. तो क्या कर दिया जाता है, उस अकाउंट को बंद कर दिया जाता है उसके बाद। अब बात आता है कि हमारा ट्रायल बैलेंस क्या होता है। Once the posting entry into ledger is done, statement of preparing showing the abstract of the debit and credit balance various accounts in the ledger, the statement is known as trial balance. Total balancing method में क्या बोला गया है प्रिपेयरिंग ट्रायल बैलेंस में, under this method total amount of debit side of ledger account is shown on the debit, similar total amount of credit side कहाँ लिखा जाएगा, क्रेडिट साइड में। टोटल कम बैलेंस मेथड में प्रिपेयरिंग जब बनाते हैं, under this method four columns are provided, इसमें थ्री कॉलम, इसमें four column. Two columns are shown the debit side and credit balance various accounts and two columns of showing debit and credit total of various accounts. <coughs> तो अब आपसे पूछा जा सकता है कि तीन अकाउंट ओपन किए जाते हैं वो total balancing method, total method है, और जिसमें चार अकाउंट ओपन किए जाते हैं वो टोटल कम बैलेंस मेथड है ट्रायल बैलेंस बनाने के। अब हमारा लास्ट टॉपिक चलता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग, जिसमें financial statement of sole proprietorship है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या बताया गया है, Fi-, types of financial statement meaning उसका देखो। After the agreement of trial balance, trial balance बनाने के बाद prepare financial statement. Financial statement और financial accounts are the statements which represent the, जो रिप्रेजेंट करते हैं periodic reports, process of business enterprises, result achievement during given period. Financial statement include, जो इंक्लूड करती है trading account, profit and loss account, balance sheet and other statement, explanatory note which is the form of therefore information provided by the financial statement useful the management. किस लिए होती है? टू प्लान और control the business operation. Financial statement are also useful to creditor, shareholders, employees. ये हम इंफॉर्मेशन देते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट और profit and loss account. Trading account highlight the profit earned और loss sustained by the business activity in the course of business operation during the time. Need क्या है? Need of preparing trading profit and loss is ascertain the net results of the business operation during the time period. The profit shows the items revenue and losses on the debit side, while the gains and gross profit shown on the credit side. For preparation of trading account and profit and loss account, closing entries are rec-, recorded in the transfer balance of accounts item of expenses and revenues. Net profit and net loss shown by the, किसके द्वारा शो किया जाता है? Profit and loss transfer to the, कहाँ ट्रांसफर कर दिया जाता है? कैपिटल अकाउंट में। <coughs> उसके बाद बताया meaning and characteristics, need, structure of balance sheet. Balance sheet, the balance sheet is a statement of asset. Balance sheet क्या है? स्टेटमेंट है किसकी? एसेट्स एंड लायबिलिटीज की। बिजनेस एंटरप्राइजेस जो शो करती है financial position at a given date, जिस पर्टिकुलर डेट को बनाई है वो उस दिन का ही शो करेगी। The balance sheet is a part of a final account, final account का पार्ट है, बट इज नॉट ए अकाउंट नहीं है, इट इज ओनली स्टेटमेंट है। बैलेंस शीट शोज, बताती है total assets and liabilities are always equal, it portrays the accounting equation. The balance sheet has prepared to know the financial position of the business, nature, values of the assets and liabilities. Assets and liabilities shown in the balance sheet are the marshaled order, in marshal in order liquidity or in order performance. अब ये हमारा देखो क्या बताया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होती है, इनकम स्टेटमेंट क्या होता है। Income statement showing true and full position of operating performance enterprises. Gross profit क्या होता है, जीपी एक्सेस है sales over cost of goods sold. Gross loss क्या होता है, gross loss is excess of cost of goods sold over cost sold. Cost of goods sold क्या होता है, cost of goods sold means cost directly related to sales of goods. Direct expense क्या होते हैं, <coughs> जो सामान को लाने में, ले जाने में, सामान को तैयार होने तक जो भी एक्सपेंसेस किए जाते हैं वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, उससे क्या पता चलता है नेट प्रॉफिट नेट लॉस का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट थ्रू द और नॉर्मल ऑपरेशंस। बैलेंस शीट क्या होती है ये आपको बता दिया गया है। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, एक बात आता है deferred revenue expenditure, the expenditure for which payment has made made और liability has been incurred in current year but deferred from being charged against the income current year is called deferred revenue expenditure. Such as difference is based on pre-assumption that it would be benefit over a time period or specific time period. These are written off over period. Fictitious asset item shown in as balance sheet having no market value, जिसकी कोई भी मार्केट वैल्यू नहीं है लेकिन आइटम जो इसको बैलेंस शीट में दिखाया जाता है उसको बोला जाता है fix assets. For example preliminary expenses, share issue expenses, underwrite commission, miscellaneous expenditures. Fix assets क्या होती है ये आपको बता दिया। करंट एसेट्स क्या होती है, tangible assets, intangible assets, investment. Fix assets long term liability क्या होती है, करंट लायबिलिटी क्या है, कॉन्टिजेंट लायबिलिटी आपको बता दिया। कॉन्टिजेंट लायबिलिटी क्या होती है, not real liability of the business at the present but may occur in future. Marshalling of assets का मतलब होता है arrangement of assets and liability in balance sheet in a systematic way, जिसको हम बोला जाता है marshalling of balance sheet. Final accounts with adjustment में क्या बोला, इंट्रोडक्शन दिया है तो वही चीज है। Outstanding expenses, accounting period sometime business left with the unpaid expenses due to one or more reasons. Another such expenses are treated as outstanding expenses, should be recorded in relevant expenses in the trading account, profit and loss account और balance sheet of the balance sheet. Prepaid expenses क्या होता है ये आपको बता दिया। एडवांस और अनअक्रूड इनकम्स क्या होती है ये बता दिया। एक्रूड इनकम क्या होती है, डेप्रिसिएशन क्या होती है। डेप्रिसिएशन क्या होता है, decrease in the value of assets due to wear and tear of passage of time. It actually right of the portion of the cost of asset has been used in the business. Provision for doubtful, uh, bad debts, doubtful debts क्या होता है, it is normal features of business or, uh, operation. Some that some debts proves irrecoverable, that means amount is realized from the become bad debts is estimated is made for the amount not to be recovered. पहले से हम बना लेते हैं कि इतने लोग पैसे नहीं देंगे तो हम ये मान करके चलते हैं कि इतना पैसा नहीं आएगा, तो उसको पूरा करने के लिए सेट असाइड से प्रॉफिट, प्रॉफिट में से अलग बना करके रख लेते हैं। जब तक सच लॉसेस तो उसको क्या बोला जाता है, अमाउंट साइड असाइड, उसको क्या बोलते हैं हम, प्रोविजन। ये था हमारा रिवीजन पूरी इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you and have a nice day.